क्या मैं अकेला हूँ जिसे ये नहीं पता था कि इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है? 15 अगस्त 1947 को दुनिया ने एक संप्रभू राष्ट्र भारत के जन्म का गवाह बना। जैसे ही सूरजुगा, आशा, स्वतंत्रता और आत्म निर्णय का एक नया युग शुरू हुआ। अंगिनत गुमनाम नायकों के संघर्ष से लेकर महात्मा गांधी और जवाहर लाल नहरू जैसे नेताओं के वाधपटू शब्दों तर हर कदम भारतिये लोगों की अदम में भावना का प्रमान था। आधी रात के समय जब धरन से कम नहीं हमारी सम्रण नहीं है लोगों धरन से कम नहीं हमारी सम्रण नहीं है। प्रिद्ध सांस्कृतिक विरासत, जीवन्त त्योहार और विवित्ता में एकता हमें अद्वितिय बनाती हैं। हमने अपने प्राचीन मंदिरों को संरक्षित करते हुए गगन चुम्भी इमारतें बनाई हैं। बॉलिवुड की धुनों पर नाचे हैं और साथ ही शास्त्रिय संगीत और मृत्य रूपों को संजो कर रखा है। जैसे ही हम अपना अठट्ट्वा स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, आईए हम अतीत को गर्व के साथ याद करें और भविश्य को आशा के साथ देखें। क्योंकि भारतिय होना सिर्फ एक नेशोनियता नहीं है, ये एक साज़ा पहचान है, लचीले पन और नवीनता की सामुहिक भावना है। वन्दे मातरम इस स्वतंत्रता दिवस पर आईए हम सपने देखने, बढ़ने और बदलाव लाने की स्वतंत्रता का जश्न मनाएं। जय हिंद।